Hello everyone, welcome back to our channel Rise for Excellence आज के इस वीडियो में हम 7th June के जो है current affair discuss करने वाले हैं तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो हमारा आज का first question है कि UNTAP scheme जो है वो कहां शुरू हुई है हमारे options हैं फंजाब, असम, लद्दाख and हर्याना अगर आप इसका correct answer देखें तो वो है लद्दाख, लद्दाख के जो lieutenant governor है उन्होंने इस scheme को launch किया है और ये जो scheme है ये बच्चों के लिए है इस scheme के तहट 12,300 tablets जो है वो बच्चों को दिये जाएंगे ये जो scheme है ये initiative है department of school education का और इसको support किया है information technology department में जिसके तहट जो है इन tablets को दिया जाएगा और इन tablets के अंदर जो है वो online और offline content दोनों रहेगा उनका जो syllabus है उनके जो lectures है वो सब कुछ रहेंगे और ये 6 से 12 class के students को जो है वो दिया जाएगा ये जो scheme है ये सिरफ इस pandemic के लिए नहीं दी गई है आगे आने वाले वक्त में भी जो है वो बचों के लिए इसका जो है वो फायदा होगा और education system को ये और strong बनाईगी अगर लदाग की बात करें तो लदाग जो है हमारी union territory बनाईगी है 31st October 2019 में इसके जो governor है वो है आर के माथूर अगर लदाग के कुछ facts देखें तो आप देखेंगे कि लदाग भी जो है वो लाज स्टेलिक ओप जो है वो पाया जाता है एशिया का यहां पे जो है gravity fail हो जाती है मतलब आप gravity में फूस नहीं घरते हैं और यहां पे जो है world का highest bridge पाया जाता है इस land पे जो है आपको camels मिलेंगे जो की twin hump होते हैं उनके दो hump होते हैं और यहां पे जो है highest natural ice hockey rink भी है यहां पे जो lakes है वो जम जाती है और फिर वहां पे जो है वो hockey खेली जाती है तो लदाग में जो है ऐसी बहुत सारी fascinating चीज़ी है जो देखने वाली है तो आप यहां जो है वो travel कर सकते है हमारा next question है कि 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 IIT ने जो है वो develop किया है oral solution black fungus के लिए तो हमारे options हैं IIT Roperd, IIT Madras, IIT Hyderabad and none of these तो इसका correct answer है IIT Hyderabad, Indian Institute of Technology Hyderabad ने जो है इसको develop किया है और यह जो है यह oral tablets हैं जिनका नाम है Amphotericin B यह जो है black fungus के infection को कम करने के लिए काम आएंगी अभी जो यह tablets है यह 60 mg की है और यह रूपी 200 में जो है वो विकेंगी और यह जो है वो patient friendly है इनसे क्या होगा कि जो आपको post covid के जो भी effects हो रहे हैं उनको कम करने में जो है यह help करेगी हमारा next question है कि किस bank ने जो है अभी recently economic research report eco wrap जो है वो publish की है हमारे options है State Bank of India, Reserve Bank of India, Corporation Bank, Indian Overseas Bank तो इस question का correct answer है State Bank of India उन्होंने जो है इस report को publish किया है और उनकी यह जो latest report है यह बताती है कि इंडिया का जो GDP है वो 2022 तक जो है वो 7.9% का होगा जो की previous projection से जो है वो कम है पिसकी बार इनोंने बोला था कि 10.4% है वो growth होगा लेकिन इस बार इनोंने 7.9% का growth बताया है because of second wave of COVID-19 हमारा next question है कि किन को जो है IS Vice Chief जो है वो बनाया गया है हमारे options है RKS Badhoria, Vivek Ram Chaudhary, Kuldeep Singh and none of these इस question का correct answer है Vivek Ram Chaudhary presently जो है वो command कर रहे हैं Western Air Command में और Air Martial H.S. Aurora को वो replace करेंगे हमारा next question है कि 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 country की Parliament में जो है recently approved किया है Plan of Artificial Island तो हमारे options हैं Denmark, China, Japan and Korea तो इस question का correct answer है Denmark इन्होंने जो है यह announce किया था World Environment Day के उपर और इनका मानना है कि यह country का सबसे largest construction project होगा इसमें 35,000 people को जो है accommodation होगी रहने की और इस island का जो है वो नाम दिया गया है Lenato Home अगर Denmark की बात करें तो Denmark जो है वो Sweden के बास है इसकी जो capital है वो है Copenhagen और इसकी जो currency है वो है Danish Krone अगर आप देखें तो Denmark भी जो है वो अपने designs and architectures के लिए जो है वो बहुत famous है और यहाँ पर जो है iconic जो statue है Little Mermaid वो आपको यहाँ पर मिलेगा हमारे next question है कि CBSC ने recently जो है किस company के साथ collaborate किया है ताकि 6th और 8th class के लिए जो है coding curriculum जो है वो introduce किया जा सके हमारे options है Google, Vipro, HCL and Microsoft तो इस question का correct answer है Microsoft Microsoft ने जो है वो CBSC के साथ team up किया है ताकि बच्चों को जो है coding and data science जो है वो सिखाय जाए तो 2021 के academic care में जो है बच्चों को यह सिखाया जाएगा class 6th से जो 8th तक बच्चे है उनको जो है coding introduce कराई जाएगी और 8th से 12th के बच्चों को जो है वो data science जो है वो बढ़ाई जाएगी हमारा next question है कि कि state comment में जो है वो announce किया है 33.3% का reservation girls के लिए जो की engineering और medical colleges में पढ़ेंगी तो हमारे options है असम, gujiraat, panjab and विहार तो इस question का जो है वो correct answer है विहार विहार ने जो है वो announce किया है reservation को और विहार जो है वो first as a state बना है country का जिन होनी जो है ऐसा reservation girls students के लिए रखा है तो चलिए अब कल के question के बारे में जान लेते हैं कि और इसा के chief minister and governor कौन है जिसका correct answer है नवीन पटनायक जो है वो और इसा के इस वक 14th chief minister है और ये जो है ये बीजू जन्दादल के जो है वो president V है और और इसा में देखें तो ये longest serving chief minister है और और इसा के जो governor है वो है गनेशी चलिए हमारा आज को question है कि Facebook India ने जो है एक tech scholar program जो है launch किया है उन students के लिए जो research and mentorship कर रहे है तो आपको हमें ये बताना है कि ये जो program है ये किस field के students के लिए launch किया गया है आप हमें सांसर जो है comment section में लिख कर बताएं अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्ल कि प्लाइब कर दो Clay है उन सांसर ये जो है मैंता है ये झूट विर का व्या आपको हमे।